अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें अपने एक्शन मुवीज कोtest और बेल एक्शन मुवी जिसदा एक्शन मुवीज कर दो मिष्सेज सब्सक्राइब करहो स्ब्सक्राइब बेला एक्शन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मेरे प्यारे प्यारे स्टाप मेंबर्स दिवाली मुबारक यह छोटी सी भेज सिपा करें यह लो भजी यह लो यह लो दिवाली मुबारक हो सेर जी जीती रो बेठी जीती रो आपको भी दिवाली मुबारक हो आपको भी दिवाली मुबारक हो आपको भी दिवाली आपको भी दिवाली आपको भी जीते रहो जीते रहो तुम्हेरे शादी के बाद ये पहली दिवाली है कहो तुम्हें क्या भेंट रही आजाए भेंट? मैं मैं इस उसे गिफ्ट गिफ्ट? आई वना हेलिकॉप्टर एक एर कंडिशन गाड़ी से भी काम चल जाएगा नहीं नहीं शेट जी आपका अशीरवादी हमारे लिए सबसे बड़ी फेंट है और फिर हम तो पहले से ही आपके ऐसान तरे दवे हुए हैं क्या कुछ नहीं दिया आपने हमें मुझे सद्रादास को मैनेजिंग डिरेक्टर बना दिया अपनी बेटी अपनी बेटी की शार्दी मेरे बेटे से करवा दी लक्ष्मी तो आपने पहले ही हमारे घर बेशती है लक्ष्मी नहीं इसका नाम उमर डड़ी यह लो बेटे इसमें ज्यादा तो नहीं सिर्फ एक पांस लाग कर चेक है इसकी क्या चुरूत थी पापा मैंसे जुरूत बहुत थी कोई जुरूत नहीं थी मैं तो हमेशे आपके उधर रहना चाहता हूं किदर रहा है चर्णों म अब मेरी प्यारी प्यारी बिटिया को क्या चाहिए मुझे कुछ नहीं चाहिए डाड़ी शादे के बाद भी आपने मुझे अपने से दूर नहीं किया आपका आशीरवाद और मुन्ना का प्यार है मेरे जीवन का सबसे बड़ा सुख है दीवी दीवी ये लोग मुझे इंजेक्शन लगा रहे हैं मुझे पटा के चला नहीं है बोली ना दॉक्टर प्लीज दॉक्टर आज की दिन लहने दीजिए आज दिवाली है मैं इसे रोते वे नहीं देख सकती नहीं हुँ माजी बच्चा के सहत के लिए वाइटाइमन के इंजेक्शन बहुत ज़रूरी है दॉक्टर प्लीज नहीं बेटे, discipline is a discipline मुन्ने को अभी से discipline सीखना चाहिए वक्ष पर जागना, वक्ष पर खाना, वक्ष पर सोना जाए ये दॉक्टर, इसे आजेक्शन लगा कर शुला दूदे नहीं भाने लगा आज दूदिए ड़ी, प्लीज, एक दिन, आज कदिन फिर मैं प्रामिस करते हूं मैं इसे टाइम पर सुला दूँगी चलो ठीक है क्यों भाई हमारा स्वागत नहीं करोगे स्वागतम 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 सेच्चाय प्रकाश दिवाली मुबारक भई तुम्हे भी अब याद तुम इतनी दिने तो कहा गायब हो गये थे क्यों याद आज बेश खाई है याद नहीं है तुम्हें साल बार पहले तो उमा की शादी में आया था सुंदलाजी देखा आपने मैंने भी देखा आपने साच वागत इतनी ती सवताश से गुजर जाता है देखो ना तुम्हारी बेटी इतनी सी थी अब कित्ती बड़ी हो गई लिए बेटी तुम चॉकलेट कहोगी नहीं अंकर चॉकलेट खाने से तांद खराब होते हैं तुम्हारी बेटी इस उमर में काफी अकल बंद है भई शुक्र है भगवान का शकल मा पे गई और अकल बाग पे गलत क्यों अकल भी बागी तरफ गई है चलो शालुक पठाके जलाते हैं चलो मैं भी जाऊँ पठाके जलाने टेचू टेचू भई तुम्हारा बेटा भी किसी अकल मन से कम नहीं है अभी इसे शालुक आथ पकड़ लिया जैनके आथ पक्खे हो जाए क्या मतलब संबंदी बनो खे प्यार तूने तो मेरे दिल की बा जैदाद का मालिक बनाना चाहता हूँ और तुम पांच लाख रपरे के जयकी लिए कुछ रहे हो है जैदाद का मालिक और मैं लेकिन वह कैसे सब्सक्रक है कैसे हो सकता है वरकुरदार, जाब कुछ हो सकता है, अच्छा एक बात बताओ, बल्वन्त राए के बाद उसकी तमाम जायदाद का माले कौन होगा, आमर यानि के मुन्ना, अग्जेक्टली, और अगर आमर को रास्ते से हदा दिया जाए, यानि कुसे जान से मार दिया जाए तो, उमा, सेट जी की बेटी, आमर की बेन, बिल्कल, यानि के सारी जाइदाद की मालक बन जाएगी, उमा, उमा, जिसके तुम पती हो, यानि के मालक हो, फिर तुमाम जाइदाद का माले कौन होगा, तुम, पैन्टास्टिक, फाबूलस डार्ट, आप वाकि बहुत दूर की सोचते हैं, आप सचुच मेरे बाप हैं, अगर मुना मर गया, तो मालक मैं बनुगा, लेकिन डाड़ी है, मारने का नेकाम बन करेगा, उसका भी इंतिजाम कर दिया गया है, ये नेकाम आज और अभी होगा जगा काम उश्यारी से होना चाहिए, आप फिकर ना करें सेज्जी, लाश तो क्या खून के कत्रे भी नहीं मिलेंगे आज तुम मुझे नहीं पकड़ पाओगी दिद्री, पकड़ो, मैं आओ, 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 काहा है ये, ए मुन्ना, आपी पकड़ती हूँ तुझे, कहा गया, मुन्ना, मुन्ना, ओ मुन्ना, अरे अब आभी जा, थक गई अब, बास और बढ़ माशी नहीं, अरे कुछ ब आपी नवड़े के है, कुछ ड़ो, मैं, मुन्ना, मुन्ना, इअ या, कि मां मां आरे मंगल ये क्या हलत बना रखी है और तु इतना घब रहा है क्यों है ये क्यों है मां इस डाकू चक उसे मान रहा था मैं इसे छुडा लाया क्या हमारी गाउं में डाकू कहा है वो जल दिखा मुझे अभी तेरे पिताजी के बंदूक से उसे धेर कर देती हूं मां उसकी कोई जरुवाती नहीं मां उसे तो मैंने धेर कर दिया और पता है उसे ठीक है चाबाश ये हुआ ना शेर का पुतर चलना क्या हुआ बहुत दर्द हो रहा है दर्द हो रहा है देखो तो अरे हां इसे थोड़ी चोट लगी है तुरो कि दर मैं अभी दवा लेकर आतीगा ने ने मुझे दवा नहीं चाहिए मुझे जोक्टर के पास मतले चाहिए वो मुझे इंजेक्शिन देगा अरे कोई इंजेक्शिन अगरा नहीं देगा मैं मलम लगाऊंगी उसे बिल्कुल दर्द नहीं होगा अंगल इसकी कमीज उतार और बिठाओ दर मैं अभी आरतीगा चल कपड़े उतार नहीं मुझे शरम आती है कोई शरम वरम नहीं कपड़े उतार में तो बुखार हो जाएगा तीरा नम मंगल है हाँ तीरा नाम क्या है मुन्ना मुझे मुन्ना चाहिए मैं मुन्ना के मिज़ा जिन्दा नहीं जाय सकती दीरेज रखो बहु मुन्ना मिल जाएगा उलीश चाहरों तरफ से उसे डूंड रही है अपने मुन्ना को डूंडने वाले को दसलाक रुपए नाम की गोश्ना भी कर दी गई है बेटी भगवान पर भरोसा रखो वह मुन्ना की रक्षा करेगा वह चहां भी हुए सुच आएगे ले मैंना सेव का अरे जमना पिछली बार मैंने इसे देखा था पर इतनी सी थी अब तो फूल जैसे सुन्दर लग रही है यह शोदा बेहन तुम्हारी होने वाली बहु है सुन्दर क्यों नहीं होगी आखिर उसको मंगल की गरिस्ती तो संबालनी है हां हां लेकिन मंगल है कहा होगा कई जंगल में आता ही होगा मा में आ गया लो नाम लिया और टपक पड़ा अरे मंगल मैंना तिरा कप से इंतजार कर रही है जा उसे गुमा कर लिया मैं नहीं गुमाता अरे अब इस इतना कर रहा है बड़े होके तुझा इसी से शादी करन ये वो ने करें तो क्या हुआ वैं तुझसे कर लूँगा अब क्या हुआ सेप चाहिए मैं तुझे बहुत लादूगा अब ये ये अंगुप लिए अब चुप कर पटवारी जी ये काम जल्द सघल अब जाना चाहिए पहन जी होकम किजिए मैं अपने जीते जी मेरी जमीन मेरे दोनों बेटों के नाम कर देना चाहती हो मंगल के नाम और मुंधि आप भी बहुत भुली हैं अपने बेटे का हक्चीन का किसी अजनवी के नाम करना चाहती है ज़र सोचे इंक ड़को मुंधि क drastically आ गया तो इतने दिन बिद गे, अब तक तो कोई नहीं आया, आप तो मुन्ना मेरा ही बेटा है, आपको जैसा मैं कहती हूं, वैसा किर जी बेंची जैसे आपकी इच्छा, मा, हम दोनों मेलिम में जाने के लिए तैयार है, कितनी अच्छे लग रहे है, मेरी रामलक्षमन की जोड़ी, अरे हाँ, देखो, ये पैसे ले लो, 20 रुपए तो ले और 20 रुपए तो रख, चल मुन्ना, अरे तो क्यों नहीं गया, मा, आप ये लो, कितना पैसे बें, बाजी तुपे, ये पैसे मैं देता हूँ, मेरे देता हूँ, पहले मेरे पैसे खर चुन दे, फिर तेरे, लेकि जूले में भी जुने दिये थे, तो क्या हो आयार, चल, चल, जूले पर जूलते, ने, ने, मुझे बाटर लगता है, और मुझे अना ने, तू उस पेड़ के पाट जाकर सुशू करका, तब तक मैं यही रूपता हूँ, आच्छा, ये तो वही बच्चा है, जल्दी पेपर देना, ये तो वही बच्चा है, सुन, तो गाड़ी स्टार्ट करकर रख, मुझा, मंगल, मुझा, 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 मुझ तो तुझे परके देख तो लूँ अरे ये ये तुम्हाने खुद सिया है मेरे लिए और मंगल के लिए मंगल कौन है बेटा जब मैं दीदी के साथ खेल रहा था न तब एक गुंदा आया वो मुझे उठाकर ले गया उसने मुझे मारने की कोशिश की तेकिन मंगल ने मुझे मैं नुमने भचा लिया उऐ जो मुझे मा कर्ता मैं को सबस्क्राइद करता हूं कैसे नोट कुने के गें मैं कर्च करने के लिए तो भी कर्च को नहीं कि mismo ईदी मंगल ने नहीं करने दिये। उसने कहा पहले मेरे전 करच करते हैं, बादमे तेरे। मंगल तुमें बहुत चाहता है। हां दीदी मैं भी उसे बहुत चाहता हूँ। दीदी, अब मैं मंगल और मा के साथ ही रहूँगा, तुम्हें भी ले चलूँगा, चलोगी ना, दरूर चलूँगी मुन्ने का किड्नैप कोई मामूली हासा नहीं है, मेरे ख्याल में इसके पीछे कोई साजिश है, बहुत गहरी साजिश, मुन्ने को कतल करने की और मुझे पूरा यकीन है कि इसके पीछे किसी अपने ही आदमी का हाथ है, किसका हाथ है, यहां हमारा कुम दुश्मन है, दौलत, राय सहब, दौलत ही इनसान की सबसे बड़ी दुश्मन है, इस दौलत की खातर भाई-भाई का, बेटा-बाब का खून कर देता है, और मुन् लेकिन एक बात पक्की है, मुन्ने की जान को खतरा है, तो पर हम इसे टाल किसी सकते हैं, उसे अपने से कहीं दूर भेज कर, बहुत दूर, नहीं, यह नमुम्किर, उमा उसके बगाएर एक पल भी नहीं रह सकती, मैं तो किसी भी तरा, मैं जानता हूं, रह साब, मैं जानत लेकिन मुन्ने की भलाई के लिए, उमा को यह दुख सहना ही पढ़ेगा, लेकिन लक्षवन, मेरा मन अभी भी यह मानने के लिए तया नहीं है, कि मुन्ने को अपनों से कोई खतर हो सकता है, रह साब, मेरी बात माल लीजे, मेरा दिल कहता है, मुन्ना यहां महफूज नहीं उसे खतरा है, बहुत बड़ा खतरा है, तो फिर ऐसा करो, उसे उसे सुरिजदर ले जाओ, हाँ, वहाँ से तालिम दिलवाना, मैं सारा इंतिजाम कर लूगा, बहुत बेतर, अरसुना, याद रहे, ये बात तुम्हारे और मेरे सिवा किसी और को मालूम नहीं होना चाहिए इतने बिनार रखिये, ऐसे ही होगा राह साब 15 साल हो गय मुन्ना को गय हुए डाइड, उसका कतल दो क्या, आज तक हम यह नहीं पता लगा सके कि वो है कहां शृ। आज ता बोल, उमा सुन लेगी वो माजर अमेरिका जारे डाड़ और इस वकद अपने बाप के कमरे में है तो फिर्चुन शेठ बलवन्त राय तुम्हारा सुसर बहुत जल मरने वाला है मेरी नई स्कीम के मताबिक डॉक्टर उसे हर रोज एक जहर का इंजेक्शन दे रहा है बात मरेगा तो बेटा जरूर आएगा और हमारे जाल में फसकर खुद भी मर जाएगा अगर तुम चाहो तो मैं उसे एक सेकंड में खतम कर सकता हूं बरकुरदार लेकिन बलवन्त राई कि अचानक बहुत से लोग वह अंपर शक हो सकता है और हम खत्रम पड़ सकते हैं इसलोग से धीरे धीरे जहर से मारना ही ठीक होगा लेकिन डॉक्टर उमा एक महिने के लिए अमेरिका जा रही है तब तक तो सब ठीक हो जाएगा ना और एक महिना वो तो बहुत जार्दा है यानि के एक माइने के अंदर-अंदर मेरा सेसर खतम हो जाएगा और किसी को बता भी निचलेगा इस तो पैस्यांदे इस पिर भावशन लगें को फिर अधा उखता है यृटि दो डॉक्टर उस पुट्टे को अभी खटो करना हुआ परना हम सब मारे चाहेंगे चालो जो धी वो लोग अपको मारेचाती है रेनी वो आपको मारेंगे डैडी आचाओ जेए सुख नहीं वो लोग हम लोग, शिर्टी हम तुमें माने चाहते हैं तक हमाफ चोटाओ जो आचाओ आड़ी आचाओ सेथी सेथी पुषी तोग्षी बदेख तीरच रखो पेटा, तीरच रखो यह तो सब अगवान के खेल है हम सब तो उसके हाथों काटपुत लिया है है तीरच जी के देहन के समय हमने तुम्हें ख़बर देने की बहुत कोशिश की लेकिन किछे को तुम्हार पता ही नहीं था अंकल तेदी कहा है उमा को तो मैंने बहु बेचारी तो शेट जी के देहन से कुछ के हिंड़े पहले कॉन्फरस के लिए अमेरिका जा चुकी थी वहाँ जाते उस बेचारी की तेवित खराफ होगी और उसने पिस्तर पकड़ लिया हाँ डॉक्टर के यह कहना है कि ऐसी नाजविक हालत में उसे इसी दुख परी खावर ना दी जाए तो बहुतर होगा लेकिन चिंता करने के वह बात नहीं है डॉक्टर अंकल उसके साथ है और फिर जैसी वह अच्छी हो जाएगी मैं खोड़ आकर उसे लेकर आऊँगा उसके बिना मैं बहुत लोनली हो गया हूँ कम से कम मैं उनसे फोन पर बात कर सकते हूँ फोन पर क्यों नहीं बात कर सकते हैं मैं खुद फोन मिलाता हूँ हाल्यो डॉक्टर अंकल रगुविर बोल रहा हूँ अमर उमा से बात करना चाहता है समझ गए ना हाँ मैं समझ गया अमर डॉक्टर अंकल लेकिन उनको हुआ किया है मैं अभी उनके पास आ रहा हूँ बेटे ऐसा मत करो तुम्हें देखकर उमा बेटी सेटी के बारे में जुरूर पूचेगी और अगर तुम्हार मुझ सच निकल गया तो उसकी जान निकल जाएगी मगर डॉक्टर अंकल मैं दीदी से मिलने के लिए बेचेन हूँ और आज जब वो बीमार है मुझे उनके पास होना चाहिए दो चार महीने और सबर कर लो इसमें तुम्हारे भलाया रूमा का भी मैं दिन रात उनकी देखबाल कर रहा हूँ और जैसे उसकी तयबिया समलेगी म मैं खोद उसरे वहां ले आऊंगा ठीक है डॉक्टर अंकल जब आपकी यह राय है तो वागत डॉक्टर अंकल तीदी का पूरी तरह से ख्याल रखेगा प्लीज आ तुम बेफ़ेकर आओ बेफ़ेकर थैंक यू डॉक्टर अंकल थैंक यू हमारे स्वर्गवासी सेड़ बलवंत रायजी भगवारन की आत्मों को शांती दे एक नहाय थी नेक और एक नहाय थी देलू इनसान थे उनकी खास बात ये थी कि उनकी फैक्टरियों में काम करने वाले हर सक्स को चाहे वो मजदूर हो चाहे वो आफिसर हो हरे को अपने ही के परिवार का एक सदस्य समझती थे अब तक में उनकी आग्या कम पालन करते तालिया मेरि पहली आगया यह है कि मेरी गारी लाई बिची और मुझे मेरे दोस्त मंचल के पास ले जाया जाए सब्स्रकाटेजियों सर सार कुछ करणूनिस चीज़ ऐसी हैं जो हल कर दी हैं और जब तक यह प्रापर्टी आपको नम ट्रांसर्ब ना हो जाए अगर आप यहां से बाहर ना जाए तो ज्यादा बेत्या होगा मगर वकिल साब मेरा मंगल से मिलना बहुत जरूरी है तो एक कम कीजिए ने सर मंगल को यहां बला लीजिए हाँ दाट्स नॉट बैड आइडिया मगर हमारे दोस्त को बड़े ठाट से लाना पड़ेगा और यह काम करेगा कौन मैं करूँ हो छोटे सरकार मैं है आप मुझे बस एक मौका दीजिए फिर देखिए मंगल जी को मा कि शान और ठाट के साथ लेकर आत विली दू हां यह भी सोचने वाली बात है Secretary Yes Sir Please note this down Rai group of industries hereby appoints Mr. Mangal Singh as its new Managing Director Managing Director Managing Director लेकर मुन्ना Managing Director तो मैं हूँ Uncle अब आप आराम कीजी इस उमर में आपसे काम लेते हुए कुछ अच्छा नहीं लगता No, Munna, no! How can an illiterate, uneducated, uncultured, uncivilized, unpaid आदमी sit on the chair of Managing Director जिसको फेक्टरी के बारे में कुछ मालूम नहीं बिजनिस पॉलिसी के बारे में कुछ मालूम नहीं और मैं जिसने लंदन के अंदर पांच साल बिजनस मैनेजमेंट का कोस किया है आप मुझे भूलकर उस अनपढ़ गवार आप सब लोग कान खोल कर एक बात सुन लिजे आज के बाद मंगली एमडी है और आप सब के पॉस हैं और उसका नाम इजजत से लेना सिखिये और सेवक राम के साथ आप सब लोग भी मिस्टर मंगल को लेने चाहेंगे और ये मेरी आज्या है आप सब्सक्षब लोग मेरी आप सब लोग मेरी आप सबादा राम के बाद मेरी आप सब लेने के लेए करते है कर दो कर दो दो कर दो कर दो दो सब कर दो कि एज़ है मैं पूछ रहा था कि आप मंगल जी की माँ है तो फिर एक बात बताईए आली जर्फो आली शान गरीबों के निगेबान साहिबे जमाल बुलंदिक बाल नेक सूरत नेक सीरत खैरंदेश दिल दर्वेश जिनकी शान निराली हम फकीरों के वाली आपके बेटे मंगल जी जनाबे वाली कहां में लेंगे कौन मेरा पीटा जी वो तो मंडी में पल्लेदारी करता है पल्लेदारी वही मिलेगा चाचा कल रात मैंने बहुत अच्छा सबना देखा क्या एक राजकुमारी के साथ मेरी शादी हो रही है अब बोरियां उठा बोरियां क्यों आश्माहिन की और छलांगे माता रहा है अरे बहुत मज़ा अच्छा क्या आप बैंड बाजे बजरे थे दन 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 अच्छा आप सब में जनाब मंगल साहब कौन है मैं हूँ हम तो आपी को तालाश करें आ भूलेये आ भूलता हूँ और मंगल जी सरकार चलने को हो जाईए तयार और ये कपड़े ये ये कपड़े ये ये कपड़based पहली जी सरकार खबड़े, आप जल्दी ला यह ए निजन सर्कार बाइन वाँ वाँ यह च्जाच यप एले तुर खए अा यह Benny मैर आप दूँसा यह चञार झिष जओड़े यह जो जो घय Ja हुजूर्द आपके नरम पैरों को कहीं जखम न लग जाए इसलिए कार्पेट पर चलिए कार तक आई चली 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 कहार देकर्द आपके पर चली की ज्मल avenyra सब्सक्राप आपके एए यह तरकार सरकार क्या है स्काच हो इसके वो किया है अंग्रेजी दारू वलाइती दारू ओ चाचा वलाइती दारू ए चलो, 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 चलो अरे, खरेटी किते हैं ओ, खरेटी हाँ, मंगल, अभी आया ये तू बलादी दारू बलादी दारू मैली बार खरेटी मिली हाँ अरे, अरे, खरेटी ओ, चाचा वे ये आज की मजदूरी के पैसे मा को देदेना फुद मत खा जाना हाँ, ठीक है, देदूगा देदूगा, देदूगा उन्ना उन्ना कर दो ये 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 रिदूगा बलादी चाचा भी बलादी ये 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 कि अच्छा गया तो तु कितना ढूंडा तुछे कितना याद कि हम लोगोंने पास अब मिल गए ना आपम अब कभी नहीं पिच्रेंगे पकापनी बिच्रेगा ना ओठ दीक है अरि मॉना इतना बड़ा कर किसका है हम दोनों का यह है ढांसे तू साहिं पर रहेगा हमारे साथ हमारे पास इतने बड़े घर में और यहाद पूरा कावा के ठेर सकता है अपने एहमद बिला पाकर और मा भी यहां के रह सकती है वो कितनी खुश्च रोगी मंगर मा कैसी है कितना याद करती है याद में तुने मुझे बच्पड विघ आ था है, मा ने अभी तक सम्भाकराग रखा हुआ और हमेशा कह दिय कि मुन्हा एकना oueडिन जुरूर आएगा उन्होंनी यहां तक आज को चो गया तो मुन्हा को उसकी समीन के देदेना मैंने का मुन्ना मिलतो हुजाय मुन्ना की तो क्या हम अपनी सम्मीन भी देतुझा पहले तयार हो जा आश तेरी आञे यह मैंने बहुत बड़ी पआटी दी है किशन नाचना गाना नाचना गाना मिस्स लिली, मंगल साब को उनका कमरा दिखातीचे और उन्हें तयार करतीचे जी चल मंगल, चल अरा मुन्ना पागल वागल वागल क्या क्या है सुवाओ वाँ अक्यार क्या क्या जबर आग पापा, दोहजार दॉलर का सूट मैंने पहना है, लेकिन सब लड़किया इस गवार के पाद जा रही है, जिसको हम जीरो बनाना चाहते थे, वो तो हिरो बन रहा है, अब क्या होगा? अब देखते जाओ, मैं इसे सारी मैफिल में कैसे नंगा करता हूँ सरकार, मैंने चुपकर बाबु लोगों की बाते सुली हैं, वो आपकी बेजती करने वाले हैं, वो आपको अंग्रेजी में भाशन देने को कहेंगे Silence, silence, ladies and gentlemen, please kindly pay your attention, it is a matter of great pleasure and honor for me to introduce to you our new managing director, Shiri Mangalji, who has just arrived I request Shiri Mangalji to enlighten us about the new schemes, new policies and the new projects that he is going to introduce as the new managing director of our Rai group of Adastis, Shiri Mangalji Please give him a back hand Come on, yeah, yeah, yeah Thank you Thank you Belly, oh, Belly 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 तुझा से मुझे को प्यारावे, आगले से लगे जाया रावे, बेली ओ बेली, बेली ओ बेली आगे, पाले से लगेए, बेलDRे आगे, प्यारावे, बेली ओ अ City येचाओ मारे से लगे ह chaos मुख हम जो लियां परियों की आगई चोलियां अब बोल के मीठी बोलियां आप प्यार की भर ले जोलियां एक बार जो मेरी हो जाए तु प्यार मेरे खो जाए फिर देखना जलवे यारे के क्या मज़े है इस सरशारे के हम जान पे अपनी के लेंगे हर नकरा दिल पर जे लेंगे अब आजा मेरी बाहों में मैं भूल बिचाओं राहों में बेली ओ बेली बेली ओ बेली बेली ओ आजा जो जाए जान प्यूल आजा है अजा जाए दूल आजा जान पर जाए लेली ओ जाए तेरे रूप ने गोरी जादो किया दिल मेरा इसने काबू किया अब और कहीं नहीं जाना है इस दिल का यही ठिकाना है इस नगर की सारी गोरियां इस शहर की सारी छोरियां सब प्यार हमी से करती है सो जान से हम पे मरती है बेली ओ बेली बेली ओ बेली अब बेली दोपें हैं काले मुठ पेलाले पेर में पायले, आखों में काजले, दिल को जुरा ले, हमको मिटा दे खुद को समा लो, जान बचा लो, धूम धड़ा का, दिल की है चोरी प्यार का टाका सबसे बड़ा है, दुनिया में लोगों यार की यारी, यार का नाचा बढ़ियो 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 बढ़ि अरे मैं जानता हूँ, अच्छी तरह से जानता हूँ, कि ये नए मैनेजिंग डिरेक्टर मुझे बरबाद करके रख देगा, जिस तरह तुम्हारी लड़किया, उस के इर्द गिर्द मटक मटक नाच रही थी, बिल्कुल वैसे ही तुम लोग आपनी दुम हिला हिला कर उसकी चमचागिरी करोगे, तुम लोग मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते तुम लोग, सेर्जी, आपके समय ते हम उस बोरिये धोने वाले के अंटर काम करेंगे, अगर मेरे आपस में आया न, तो मैं उसे कुर्सी तक आफर नहीं करूँगा, चैपड़ा सीखत तक आप ही हैं, इतने सारे गुंडे पाल रखे हमने, एक ही गुंडा उसके सर पे ऐसा चार जूतरा जड़ देगा, भागता वो स्वीधा गाउं जाकर दंबलेगा, फिर बोरियां डोना शुरू कर देगा, वो तो वक्त ही बतायागा कि तुम लोगों में कितनी नमक हलाली है, फिलहाल तो तुभारे घरों की लड़कियां उसे फोर्न पर प्यार भरे पैगाम भेज रही हैं, अरे यार कल रात की पाढ़ी में तुन्हे कमाल कर दिया, ऐसी रौनक लाइक की शेर की सारी लड़किया तुझ पर मर गई, मालूम है, सुबह से 40 टेलेफोन आ चुके है और सभी लड़किया तेरी मुहाबबत में ग्रिफतार होने के लिए तयार है, बहुत मज़े में हमारे M.D. सहाब मुन्हा, यह M.D. सहाब क्या होता है? M.D., तु हमारे फैक्टरी का सबसे बड़ा साथ है मुन्शी से बड़ा हूँ, पटवाली से भी बड़ा हूँ तु सबसे बहुत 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 बढ़ा है, तो में ठीक है पर मुना मुझे करना क्या होगा बस यही के पैक्टर में काम ठीक ठाक चल रहा है कि नहीं मजदूरों को तंखा ठीक से मिल रही कि नहीं M.D. हो गया हुँ ना, तो मैं मैं देखता हूँ कैसे हो चाचा, आपने मुझे चाचा कहा, क्यों, आप मेरे पिता समान है, आप इतने बड़े आदवी है और मैं खरीब हूँ, आपने मुझे चाचा कहा, बड़ा अग्मी लग रहा हूँ, तरसल चाचा, मैं भी आप ही की तरह एक मजदूर हूँ, मुझा ने मुझे कपड़े बपड़े पेना पनुकर यहां का M.D. बना दिया, यह M.D. क्या होता है, मैं नहीं जानता, मैं भी नहीं जानता, अच्छा चाचा, यहां पर सब कुछ अब आप उची रहें, तो कह देता हूँ, ना तो हमें वक्त पर तनखा मिलती है, ना किसी किसम की सहुलियत है, हम मजदूरों के इस कदर परिशान है कि कुछ कह नहीं सकते हैं, इतनी बड़ी फैक्टरी होते हुए, मजदूरों को तनखा नहीं मिलती, नहीं जानता, चलो म मैं तुझी सबक सिखाँगा, इनके साथ में मोहन, शायद मोहन से कोई गलती हुए है I'm sorry sir, my mother's in the hospital, she's very sick Ah, your mother, your mother, your mother lives or dies, I can attend I warn you, next time you disobey my orders, I will lynch you and your mother Don't provoke me, don't provoke me, I warn you Here Good for loving, use this What was he saying to you? Sir, you heard me Yes, I heard you, but I want to go with you Sir, she's giving me the word What? He giving me the word? You're so young man, listening to the word? The word is the word, the word is the word The word is the word, the word is the word The word is the word, the word is the word I'm coming after two years in the hospital, I'm gonna go with you Where is the word, I'm not getting you Now, I'm getting you to get you Sir, my mother is, two little brothers, and my daughter I'm getting you to get you You're the word, you're the word You're the word Englishman? Yes, sir Yes, sir Go, go Go, go, go Go, go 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 You filthy swine, you think I'm your slave? घ्राज बचाओ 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 अच्छाओ जब तेरा पड्दी से कालिया निकाल रहा था तो बड़ी अखड़कर वेठीधी आप उससे जूते पड़ रहे है तो बचाओ बचाओ अच्छाओ जब तुझे बलाया था तु क्यों नहीं है मैंने सुचा आपने उसाप मैंने तुझे बलाया था वो शरीप आगया तु अपने अफशरी के गरूर में नहीं है आप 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 सर बोल रहा है मैं तुम्हें देख लूगा अच्छी अंग्रेजी बोलता है तुम क्या नाम है तेरा सर मेरा नाम मोहन है कितना पड़ा लिखा है मैं सर एमकाम तक पढ़ा हूं मैट्रेक किया मैट्रेक सर एमकाम बहुत बड़ा होता है हेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखे कर दो कर दे कंदो dev flexibility कर दो कर दो तर दो हिरे मैं और अ veio कि अ किजए और शो वह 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 अ अ अ celebrates कर दो सब आर अ अ में हो कि रही ंर में जर दो … हाँ हाँ ओए आप जानते हैं मैं कौन हूँ जानता हूँ नए M.D. तो मेरे लिए कुर्सी वर्सी आप क्या करेंगे कुर्सी भी बैठके क्या को बिसने प्रोजेक्ट इसस करेंगे मार्केट रिसर्च बिसने प्लैनिंग क्या जानती आप इसके बारे में देखो मुझे इसाब देखना है इसाब तु क्या इसाब देखेगा नी चड़े को सोधा गिंदी आता है हाँ तो इसका मतलब आप लग मुझे कुर्सी नहीं देंगे जी नहीं हूँ सुर्फवन और एगा सुर्फवन फड़घन सुर्फवन चलो, मुर्गाबनो आरे, मुर्गाबनो चाचाच आजा मौन तु क्या बोलता था वो, हिसाब की कौन सी किताब जी वो बैलन्स शीट की बात हुआ यह किसके बात है यह बैलन्स शीट यह हूँ किसने की आप यह हूँ कौन कर रहा है जाए इसाब लेकर आप उता रख दे चाप चाकर मुर्गाबन क्या हुआ एक महीने में आठ क्रोड रुपय का फाइदा है फैक्ट्री को आठ क्रोड कितना होता है आठ सो लाक आठ सो लाक इसे कितनी जमीन खरीज सकते हैं जमीन इससे तो आप सैंक्रों गाउं खरीज सकते हैं अपने मुर्ग के पाँ सितना पैसा है फिर भी मुर्ग को ठीक जम से पैसा नहीं मिलता बला मुर्ग को अब मुर्ग मैं मंगल बोल रहा हूं हाँ बोल तेरे पास कितने पैसे हैं पैसे बहुत है क्यों बात क्या है तेरे इस फैक्ट्री में आठ क्रोड रुपे का फैदा हुआ है और यहां मजदूरों को ठीक तरह से पैसे नहीं मिलते तु कहे तो इनकी तन्खा बढ़ा दूँ अरे यार ये पूछने के क्या शुरूरत है तु पूरा आठ क्रोड बात दिना ने नहीं मुना तेरा भी तो ख्याल रखने मैं ऐसे करता हूं कि आदा बात देता हूं आदा कितना होता है और चार क्रोड हाँ मैं चार क्रोड बात चाचा चार कुरूर पाड़ देते हैं अब मैं M.D. हो गया हूना कोई तकलीफ नहीं होगी शुक्रिया बेटा अरे चाचा ये क्या कर रहे है बेटा बगवान तुम्हेरा बहला करे हमारे बाल बच्चे हमिशा तुम्हें दवाएं देखे चाचा ये तो आप लोगों का हक है मैं कोई ऐसान थोड़ी कर रहा हूं Come on hurry up bash him up यहीं दो Look He's a bloody scoundrel who insulted me assaulted me Yeah How deep a city tord us क्यों बेटेचो नहां बहुत दर्दागिरी कर रहे है तु मानूमें आप उन कौन है शाल ये सारा फेक्टरी अपनों नम से कांपता है कालू दादा बोलते है अपने को समझाना और तु अपनों आपसर के ओपर हाथ उटाता है तु तो मैं इसकी तो मैं तु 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 मैं तु तु मैं एकदम अभी ठीश आथ नहीं लागा ना कट जाएगा अरे ये कौन है तु कौन है अपन कालू दादा है कालू दादा ये दादा क्या होता है दादा मतलब दादा होता है ये अपन का है अपने डेली आता है रोज आता है क्या अब तु यहाँ डेली रोज नहीं आएगा कायकू इस तु मैं अभे अभे प फिर मारथ तुमने, देख, मारने काने ज़्यादा, आप उनका गुस्सा बहुतच क्ला हुँए, समझा न, आ अप उनकी ते उनसे कपा रहेगे, आपको प फ्रनाक्ळे छाभईक क्ला करा है, तुम इसमके न, देख तु नॉट रेडी में मारने का समझा ना अब उनको रेडी होंदे फिर मलूं पड़ेगा चेला ठेट तुठेर अभी तो हाथ लगा के तो देख बच्चे थे अब बाप इधर तुमने मानने के ने तुमने सिर्ख मार खाले का यह अपना का सा하고 उड़ी आप तेडी नहीं लेक चितना मानने घाए इधर तुम ना मानने करने तोड़ी है। देख बाब मान कि यहां तू बहुत अच्छी तरह इसतपड मारता है क्या तेरा मेरे जगड़ा किस बात का है कुछ भी नहीं तू जो क्या पन भूल गया क्या कुछ कुछ हुआ नहीं कुछ यह लो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम हां तु तु भी करने कर रहा है मैं भागता हूं भागता हूं उरे लिए पर इस तु फिर हिदर आगया अप उदर बात किया था ना सब खातम हो गया नहीं हुआ मतलब तुम्हेरे को और मारेगा कुछा बाप फिर दॉब्लम लेकिन एक वारा हूं अश्रसा मार तुम्हेरे मेरे दाचाड़ा कमचु हो रहा है बाप मेरे, मेरेको और मारेगा? आप मेरेको मारेगा, तेरे कपड़े गंदे हो जाएंगे, एक काम करना, मैं जल्दी जाता हूँ, नाके वापस आता हूँ, फिर मेरेको मारना हाँ, तु यही गड़े दना हिल्ला ने, तु इधरी खड़े न अभी आता हूँ, अरे वाप्रेया हैंगे, अचोड़ाईगा अ अचोड़ाईगा, अचोड़ाईगा, तु आप मेरे एक काम करना, मेरे कुछ छोड़े यहां से भाग जाने थे, वरना इधरी ख़दम करने डाल, यह भीच का मानना मेरे से निज़ जाता बाप, बेचे बहुत हो गया, अभी से जाने थे, हरे चाचा, अभी तो मुझे मज इसके आदमी आ जाएंगे, बाथ बढ़ जाएगी, और तेरे बास कितने आदमी है, है, अब 15-16 तेरे जैसे हैं, आपने बच मस्दूर को बोलो कि सके मश्टूडों को जूतों से, चाचा मैंगे इसको जूते से नी मारा नहीं, अरे जूते से नी मारा आग तो मेरे मजथ कि अरे कोई तो भी बच्टाए आओ कोई में कि अरे क्या हुआ अरे मेरो अन्ग्र क्या हुआ मंगल अरे मुन्ना तु जानता है तेरी इस फैक्टरी में क्या हो रहा है इस बाबू ने ऐसे मुष्टंडे पाल रखे हैं ऐसे दो आद्मियों को मैं उपर मुर्गा बना कर आया हूं मुझे कोई मुझे मानने को तयार नहीं ये बात है मैं देखता हूं मैं समयता कल फैक्टरी के सारे ओफिसेज कर कॉल कीचे मैं उनको आपकी श्टल दिखाना चाहता हूं और नए एमडी से मिलाना चाहता हूं यूगत मी यस इसे लेज़ो ने ने एक मिनिट मुना जरा जूता देना क्यो हाई डेडी तुम्हारी पढ़ाई तो पूरी हो गई अब शादी भी हो जाय तो अच्छा है बहुत पुराने बात है बेटे जब तुम छोटी जी थी तो मेरे दोस्तें सेट बलवंत राय उन्होंने अपने बेटे अमर के लिए तुम्हारा रिष्टा बंगा था डैडी मेरे सपनों में एक शहजादा है अगर अमर वही शहजादा है तो मैं उसे अपने जीवन साथी बनाने के लिए तयार हूं वरना नहीं अच्छा अच्छा ठीक है मैं उसे फोन कर देता हूं तुम आज ही जाके उसमें लेना है यह है मेरी दीदी बिमार है विदेश में इलाज हो रहा है तुझे देखकर बहुत खुश हो जाएगी जैसे अपनी मा है ना वैसी है मेरी दीदी हमारी दीदी मिस्टर अमर आ है यह समर श्रीकिंग हां अमर बेटे मैं जैप्रकाश बोल ला हूं ओ अंक्यल वार प्लेजन सप्राइज बहुत दिनों के बाद हां बेटे बहुत दिनों से मैं टेलीफोन नहीं कर सका बेटे तुम्हें काम करना शालू वां रहे है उसे रिसीव करने चले चल चल गुड मॉर्निंग आज इंडिस्ट्रिस मिनिस्टर के साथ इंपॉर्टन मीटिंग है आपको मेरे साथ वाज चलना है अहां मैं तो फूली गया मंगल तु एक काम कर तु जा के शालू कर लेकिया चला गया तु पैड़ी के खास दोस्त की बेटी है सम्माल कर घर लेकिया आना और और कुछ अरे नहीं तु जा तो मैं चला हाँ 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 तो वही मेरे खौबों का शर्जादा है शालू तुझे तेरी चाहत मिल गई है तेरी जैसी खुशकिसमत लड़की दुनिया में और कोई नहीं है अब तु खुशिया मैंना नाच हर गाव हाँ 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 है यह हाँ हाँ दिल खाए हिच कोले बयो बकडले ओले हाँ हले हाँ पायल मेरी चणचणचण के बाला हाले जोले मीरा वाला हाले दोले दिल का पंचे जुम्मे गाए दोल प्यार के बोले ओ कंथे वाले ओ कंथे वाले सहीया मिलाने नरे ओ कंथे वाले सहीया मिलाने नरे जेरा मेरा दर से पड़े चन रे ओ चुडे वाली ओ चुडे वाली चमिया मिलाने नरे वो चूड़े वाली छम्या मिलाने निरे चन्दा जैसा रूप है तेरा मनवा मेरे भाए अरे देख चनरिया उड़ना जाए मुख पे तेरे सहाए मुख पे तेरे सहाए मुखडा तेरा चूम चूम के पुर्वा मोज मनाए ओ नैनो वाली ओ नैनो वाली कसके चलाबान रे ओ नैनो वाली कसके चलाबान रे जीरा मेरा तेरसे पड़े चैन रे ओ पेंते वाले ओ पेंते वाले सहिया मिलाने निरे उप्पेंगे वाले सहिया मिनाने नरे कर ले कर ले कर ले प्यार की बत्यां प्यार की पतिया, प्यों लब मुझ कोशे एगी सयां ता के सारे सक्या उनक्रे वाली, उनक्रे वाली अपना बता नाम रे जिरा मेरा दर से पड़े चेन रे ओ गंधे वाली, ओ गंधे वाली सयां मिया मेरे ओ जुड़े वाली छमिया मिला मैंने दे वेलकॉम, वेलकॉम, वेलकॉम मेश्यालू सिंग अफर लोग, लोग ताइम नहीं पेजाना ना, अरे मैं अमर हूँ तुम अमर हूँ? तो तो फिर ये कौन है? ये मेरा यार, मेरा दोस्त मंगल, राइग ग्रॉप अफिंडिस के मैनेजिंग डिरेक्टर बुरे अली, मिस्टर मंगल, क्या आप मुझे मेरे कमरे तक नहीं पाँचाओगी? अजी, चलो जी आउच मैडम पी एक मेडर रुपना हान जी आई लव यू ये जाकर मंगल साप को दे देना ये अच्छा सहाफ क्या है ये शालू मेम साप ये दिया है हुआ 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 है तुम है क्यों और के इंतिजार था क्या नहीं ता ऐसे है कि शालू मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हुआ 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 है तुम यहाँ आराम से रहना अपना घर समझना फिल आठ वहां है क्योंकि वह फैंटास्टिक परसन भी हमारे साथ जा रहा है यह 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 प्रादम है मंगल भी प्राद साथ आ रहा है हाँ क्योंकि हम लोग उसी के गाउन तो जा रह है उसी की गाउन जा रहा है तो फिर मैं अ allocatelly यहां क्या करूंगी मैं मैं भी तुम्हार साथ चलूँगी लेकिन शालू काओं में तुम कैसे रहोगी जैसे तुम लोग रहोगी शालू लेकिन लेकिन कुछ नहीं मैं भी तुमारे साथ चलूँगी that's all okay कर्ये रहेोरा पार रभी जाएंगानेदेंगस करतेंगे रहादेंगेएंगंस के हैनममादीं अच्छेएला हां। अरे फुटा फिर गंदा हो गया यह तो मेरे बंगल की निशानी है हाँ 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 तुझे ये जेबो वाला पजामा किसे ने दिया मिला है मंगल ने दिया मंगल का है मंगल को पड़ियां ले गई उसे अपने डेश तुझे नहीं लेकर गई मैंने भी उसे कहा कि मुझे भी साथ ले जा लेकिन उसने मुझे कहा शिटप आयम डा टायम डा टुरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू अपरिती वोदे कौन आए वोदे ये कौन है इसे पैचाना ये तो हुदान बुना है मैंने पैचान लिया लेकिन मुझे कोई नी पैचान सकता नहीं मैंने आपको पैचान लिया आप वो ही पर्यों की रानी है ना तुआ अमरे मंगल को में साथ लेकिन आइमने टाइमने टुरॉ चल मंगल माम से मिलते हैं कौन है कि कौन हो तुम अरे तू तो बढ़ता ही जाय रहा है तो है का तू तो मेरा मुन्ना है मुझे पता था कि तू मुझे देख नहीं कहां चला गया खेरा था परियाओं से अपने साथ ले अब तू ही बता मुन्ना वहां तो पल्लेदारी होती नहीं यह वहां क्या करता होगा मा आगया मा बदमाश कहां चला गयाता तू अरे मा में तो मुन्ना के साथ था जानते हो कितना बड़ा आदमी है कितना बढ़ाद में आररं परश बूस बॉस बुस कितने लोग इसके लिए काम करते है् ये कौन तू तो सच्मुछ परियों की रानी है हाई शाल ओ हाई यह गाउ के से लगए वाइंडरफुल बहुत खुबसरत है और मा वह तो ममता की देवी है और वह अपना मंगल बहुत अच्छा अच्छा है मगर दिल का थोड़ा कठोर है दिल का कठोर और मंगल ने ने यह नहीं हो सकता फिर उसने मेरी चिठ्ठी का जवाब क्यों नहीं दिया चिठ्ठी दी थी हाँ कौन सी भाषा में अरी यह भी कोई पुच्छीन की बात है अंग्रेजी और किसमें क्या हुआ कुछ नहीं क्याना के शालूफ जब से मंगल एमडी बन गया बहुत बहुत बीजी हो गया कभी पैक्ट्री आता है कभी बिजनस प्रपोर्शल बना रहा है कभी मीटिंग एटन करता है यह वेरी वेरी एफिशेंट परसन और अंग्रेजी में वाँ अंग्रेजी में तो उसका कोई हासी पकड़ नहीं सकता मैं देखता हूँ कौन सी चिठी अरे वही चिठी यार जो शालो ने तुझे भेजी थी उसने दी थी चल चल निकाल यह ले तुझे पता है इसमें क्या लिखा है अंग्रेजी आती दो बदा होता ना इसमें लिखा है I love you मतलब मैं तुमसे प्यार करती हूँ ओए प्यार करती है प्यार करती है प्यार करती है मेरे दो बहुत प्यार करता है मुझे बहुत अची लगती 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 है वह गह्ना वरान तो बहुतां अमेर है मैज पिलेगार ऊऔर नों का मेल कैसी होगी कैसे नहीं होगा यार इस न माप ऊछे दिन धरम इस न जाने अमीरी गरीमी मेर कर करता हो जा जाकण पढाई कुरह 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 कुल हर हर चाहिए कुर्र... तुरुरुरुरुरुरुरु! कंणा बाटी… कुरुरुरुरु… केड़ का हूँ मैं में नहीं हूँ साह् कार न पास है मेरे फिटिया पुर्फुर्र न पी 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 कार पास है बस एक बैलों की जोडी और भेड़े दो चार वाई डाई वाई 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 वा तरुरुरु तरुरु जब ही लिया जरम कर दोटा जब रहा है एक जोरी में बने हुए है साजनमों से अंबर तुम तेरे बोलों से बढ़ता जाए मेरे दिल में देखा प्यार मेरे कानों में कहता रहे बस यही तुमारं पार कन्ना बाटी, कन्ना बाटी, कन्ना बाटी, कुरू, तुरूरू, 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 तु मुबारत हो चोड़ी हमेशा सलामत रहे तूधो ना हो पूतो फलो भंडारे भरी रहे बेगें पक्ति रहे नियाजे बठती रहे पाए लागो दादाजी आपका भाहत भाहत धन्यावाद आपने पोते और अपनी बहूको आशिरवाद दे दिया अरे आशिरवाद तो है ही मगर तु अपने अपने इस दादाजी के लिए भी तो कुछ सोच क्य नहीं दादा जी आप कहें तो आसमान चे हूर उतार कर अपनी दादी बना लू कि बुझे हूर हूर बिल्कुल ने चाहिए मुझे तो सरिफ मेरी मैना चाहिए मेरे बच्पन का प्रवाद मैना आरे जम्濆मोसी की बेटी माा इसंदाबाद माइस का निकालेगि मुन्ना और मंगल की माई जिंदाबाद या बात है बड़ी चाप्लूसी हो रहे है मा की हां मुन्ना ने मेरे लिए दादी धून्डी है दादी क्या मतलब मुन्हा ने मुझे और शालू को दादा बन के आश्रवा दिया है तुम्हारे जोड़ी सलामत रहे दूदो नहाओ पूतो पहलो अच्छा तो बात यहां तक पहुंच गई है तेरी और शालू की जोड़ी खोब सजेगी मुझे पसंद है मेरी जोड़ी तो पसंद है वागर मुन्हा के लिए भी उसकी पसंद ला दो ना मुन्हा उसने किसे पसंद कर लिया है वही जम्नमासी की बेटी मैना ओ मैना मैं तो कुछ औरी समझे थी आरे जम्ना सालों से इसका इंतजर कर रही है कि कब मेरा दामाद आएगा और उसके हाथ में अपने बेटी का हाथ दे दूँगी मैंने कहला भेजा है कि मुन्हा आ गया है लेकिन जम्ना कर कहना है उसकी चिंता तभी दूर होगी जब मैं खुद अपने बेटी को लेकर वहां जाओंगी और अपने हाथों से उन दोनों की सगाई करूंगी मैं कल ही दोनों की सगाई कर दूंगी बढ़ाईरी बढ़ाई तेरी शगनों भरे सगाई तो तो राम के दिल में धाई जिसकी कुशल जैसी माई जिसका लक्ष्मन जैसा भाई बढ़ाईरी बढ़ाई तेरी शगनों भरे सगाई तो तो राम के दिल में धाई जिसकी कुशल जैसी माई जिसका लक्ष्मन जैसा भाई तो तो भाबुर जनक तो लारे तक तक शोरण तेरी शारे तासु मैया जाए वारे तेरी उटके नजर पुतारे ममता जाओ बनाए हो तुछ पे वारी जाए हो तुछ पे जान लुटाए हो मैया तुछ को भी बताई तुने सोनी जोड बनाई तेरे आंगन पोता खेले तेरे लग जाए घर में मेले बधाई ली बधाई तेरी शगनों भरे सगाई तु तो राम के दिल में धाई जिसकी कुशल जैसी माई जिसका लक्षमन जैसा भाई बधाई ली बधाई तेरी शगनों भरे सगाई तु तो राम के दिल में धाई जिसकी कुशल जैसी माई जिसका लक्षमन जैसा भाई तेरे शगन लाए जिधाने जिसकी सूरत बड़े सुहानी लागे राम के दिल में आजा की पत्रानी वो तो गदगद होई दिवानी तीरा रूम सजाए हो तुझ पे मिक्ती जाए हो तुझको गले लगाए हो तु तो छोटी देवराने तेरी बहना बड़ी जठाने दुनके रहना छोटी बहना फुसी प्यार सदा ही लेना हो बढाई दी बढाई तेरी शग्रों भरी सदाई तु तो राम के दिल में थाई जिसकी कुशल्य जैसी माई जिसका लक्ष्मन जैसा भाई बढाई दी बढाई तेरी शग्रों भरी सदाई तो तो राम के दिल में थाई जिसकी कुशल्य जैसी माई जिसका लक्ष्मन जैसा भाई तेरी जैसा भाई दिल में भाई तेरी तेरे माथे ठीका जैगे, तेरे काहन में भूनदा लेके, तेरे रूप का चंदन लेके, बैठा सैया तेरा तरसे उसका धाउंक लेजा दरके, हाए बिचारा तरसे, हाए बिचारा तरसे ओ देखे ले नशीले तेरे अब रो तेज कचीले, तेरे मीठे होच रसीले, बैठा तरपे जुखडा चेले बढ़ाई रिबढ़ाई तेरी शद्नों भरी सगाई, तू तो राम की दिल में थाई, जिसकी कुशल जैसे माई, जिसका लक्षमन जैसा भाई बढ़ाई रिबढ़ाई तेरी शद्नों भरी सगाई, तू तो राम की दिल में थाई, जिसकी कुशल जैसे माई, जिसका लक्षमन जैसा भाई ये शोदा बेहन, अब सगाई तो होगी, अब जल्दी से शादी का मूरत निकलवा लो, मौसी, शादी तो मैं उसी वक्त करूँगा, रगुवी, मुन्ना दीवार के नीचे से जिन्दा निकल आया है, मंगल, अपने आद्वियों से खेच का अंदर ले गया है, को नहीं हो तुम लो, मंगल, अब मंगल भी इतो के निकल आया रगुवी, क्या पक्वास कर रहे हो तुम, मंगल, मंगल, बच्शा हम मुझे, मंगल, बच्शा हम मुझे, मैद, मंगल, मंगल, मंगल की आवाजे सुनकर, अंदर ताखिलोने का रास्ता दून रहा है, पंगोल, बच्चों मुझे, पंगोल, तुछी कैना? आगी कैना? झाल झाल मुन्ना को बचा कर बाहर ले आये रगुवीर मंगल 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 मेरा दुष्मन मेरी जनम पत्री में क्यों लिखा हुआ है क्यों लिखा हुआ है डाक्टर साथ कोई अंदर नी चोड़ तो नहीं लगी नहीं नहीं गवराने की कोई बात नहीं बस से चमतकार ही है की कोई हड़ी फ्रेक्शर नहीं हुई बगवान का लाफ लाग शुकर है कि तुम बचके बेटी अगर बेटी ये एक्सिडंट हुआ कैसे ये एक्सिडंट नहीं थांकर मुझे और मंगल को मारने की साज़िश थी साज़िश? तुम ये मारने की साज़िश? कौन कर सकता है ऐसी साज़िश? तुम चिंदा मत कर बेटे मैं उन कमीनों की खाल ओधियर दूगा जिनोंने यसे अरकत की है मुझे चिंदा करने की कोई जरूरत नहीं जब तक मेरा यार मंगल मेरे साथ थाले थाएग जुखते फूर से सबस्क्राइब कर्देएग कोती तरता है अब तुमआरे पैर इस घर में हैं उर मेरे डिऴाख में और कैसी स्कीम डागSecond मैंने तेरे बड़े भाई पती का दामाद बना दिया है अब तु देखता जाओ तुझे भी उतने ही बड़े आदमी का दामाद बनाओंगा कठाओ अपकोर्स अबकोर्स आश्ट वेट मैं सुन्दरलाल बुल रहा हूं आपके घर की इजट मेरे घर की इजट है क्या पहली है पुछा रहे हो बोलो ना क्या बाते शादी नहीं कर रही है बलके वो एक चंगली चाहिल और गवार मंगल नाम के पल्लेदार के इश्क में गिर्फतार है क्या बगते हो सुंदरलाल मेरी बेटी के बारे में ऐसी बाते करते हैं तुम्हें शर्म नहीं आती मैं तो स्रफ अपनी दोस्ती के फर्ज दाका दाऊं से थी अगर मुझ पर यके नहों तो खुदा कर देख ली थी सुंदरलाल अगर तुम्हारी बात खलस निकली तो मैं तुम्हें कोली मार तूँगा क्या बात है तुम्हारी बेटी वहां किसी मामूली पल्लेदार के साथ रंगगलिया मना रही है मैं नसे लेनी जागा हूँ मंगल पुलिस स्टेशन से फोन आया था जिन लोगों ने तुम पर और मुन्हा पर हमला किया था उन लोगों को इंस्टो के अभी ऑक्सिजन दी जा रही है चोर लोगों को कुछ दिया जा रहा है अरे बापा सांस दी जा रही है ताकि वो लोग होश में आए और ये बता सक किया नहीं तो अन लोगों को वहीं कातम कर देता है मंगल एक खुशकपरी है डॉक्टर का कहना है मुन्हा खुत्रे से बाहर है बस दो चार दिन में चलने फिनने लगेगा ओ शालू बल्ले ये खुशकपरी दीना तुने अब दिल करता तुझे जब फिर डाल दू मंगल ड अच्छा शालू तुबहुत खुबसूरूत लग रही है थैंक्स ने ने इसको अंग्रेजी में कैसे कहते हैं यहार वेरी चार्मिंग अच्छा शालू डार्लेंग हां यू आर बेरी चार्मिंग फोन लो चालू बहुत जरूरी काम है तुम जल्दी से यहां आजाओ अभी आरी हो हां चुमण हो हालो चालू चालू हालो चालू अजिर मेरी सामी का प्तुन है हलो हां ममी मुझे क्या कोई कुछ नपरे सिना नी है हलो हां नहीं है ममी मैं आ रही हो ना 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 तुझे कहीं नहीं जाना तुझे कहीं नहीं जाना करके पहाना जाना यहीं रूक जाना यहीं रूक जाना ना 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 तुझे कही नहीं जाना तुझे कही नहीं जाना करके पहाना जाना यही रुक जाना जाना यही रुक जाना हम जीवन गुजारेंगे संग संग रहेके ये दुनिया सवारेंगे संग संग रहेके ओ माई शालो डार्लिंग, यू अर वेरी चार्मिंग ओ माई शालो डार्लिंग, यू अर वेरी चार्मिंग ना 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 मुझे घर को है जाना आरे ना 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 नहीं चलेगा पहाना बेवी वो जग में मेरे आया हुआ तह दिल में जिसको सजाया हुआ तह मंगल गार्लिंग, यू आवरी चामिन जाना, ऑ जाना, ऑ जाने, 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 जाना, ऑ जाना बोल गोरी बोल मेरा प्यार अनमोल मैंने खिड़की रखी खोल तुने खाका कभी जाका है बोल गोरी बोल मेरा प्यार अनमोल मैंने खिड़की रखी खोल तुने खाका कभी जाका है जाका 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 मैंने दिल में तेरी जाका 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 मैंने अक्कियों में जाका अरे सब जगा मैंने अपना नाम लिखा पाया है तुझे कुप मेरे लिए रब ने बनाया है उमर मंगर डार्लिंग युआ बरी चामिन समझे उमर मंगर डार्लिंग युआ बरी चामिन ना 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 तुझे कहीं नहीं जाना तुझे कहीं नहीं जाना ना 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 मुझे घर कुमे जाना नहीं चलेगा पहाना बोल राजा बोल तू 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 बेद सारे खौल मेरा प्यार ने बोल तू ने खोया क्या आपाया है खोया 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 मैंने दिल को अपने खोया पाया पाया तेरा प्यार मैंने पाया अब जीने का मुझे को मजा आ रहा है नशा ही नशा ही नशाचा रहा है ओ माई शालो डार्लिंग यू अर भेरी चार्मिंग ना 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 तुझे नहीं जाने देना तुझे नहीं जाने देना ए पाहों में जाकड तुझे यही रख लेना तुझे यही रख लेना चंदा की चकोरी राजा चुपती है दूरी राजा हाए मजबूरी राजा जहना है जरूरी राजा आज चली जाओंगे तो परसो चली आओंगे फिर जो कहोगे तुम वही किये जाओंगे जीवट कर लेना सारे वनमानिया अपना सुनूंगी तेरे दिल की कहानिया सब्सक्राइब स्काड़े सब्सक्राइब डेडी डेडी आप कब है मैं ना आता तो अच्छा था कम से कम तुमारी ये बेहुदा हरकत देखने का मौका तो न मिलता डेडी बात क्या है आप नाराज क्यू है ये मंगल है जानता हूँ एक जंगली जाहिल कमार और पल्लेदार के साथ तुम शादी करना चाहते हैं तुम अपनी पोजिशन अपनी खांदान की मान मर्यादा और माबाप की इज़त का कोई खयार नहीं डेडी आपको मंगल का अपमान करने का कोई अथिकार नहीं है मंगल डेडी की बात का बुरा मत मानना यह तो मेरे होने वाले ससूर हैं हम इनकी बात का बुरा क्यों माने हाँ अगर कोई और होता था अब तक हस्पिताल भेज़ती होता अब तक बंद करो शलू तुम चलो इसी वक्त मेरे साथ डेडी मैं मंगल से प्यार करती हूँ और उसील से शादी करूँगी मैं आपके साथ उस वक्त चलूँगी जब आप हम दोनों को आशिवाद देंगे मैं कुछ नहीं सुनना चाहता तू चल मेरे साथ परना मैं जिंदी के बार तेरा मूह नहीं देखूँगा आज से तू मेरे लिए मर चुकी है मैं को बोगां है थीज़ा है अरो मैं ठीक को आप मैं टीक हूँ ने ने मैं चला जाएंगा आपने मिधिग बीया मैं ठीक हो सुन्दरलाल, मैं चल जाओंगा ठीक सेर जी अगर आप जिली करते तो जाएए लेकिन गनवीर आपकर साथ जाएगा बैटे, तुम इनके साथ जाओ आईए अंकल थेंक्यू, थेंक्यू, सुन्दरलाल आईए, चलिए बैटे, सेर जी का ख्याल रखना अच्छी तरह से हलो, मैं मंगल बोल रहा हूँ मिस्टर मंगल, एक उंडे को होश आगिया है उसने बयान भी दिया है एक औरत, गोरा रंग, उसकी ठोड़ी पर काला तिल है काले कपडे और कप्रों पर थापता निशान है वो औरत उसे मिली थी, उसने आप लोगों को माणने के लिए उसे दो लाग रुपे दिये थे ऐसी औरत आपको कहीं मिले, तो इमें फॉराँ ख़बर दी रहे हैं ठीक है आप? आप यहां क्या कर रहे हैं? तेरा इंतजार मैं पूछ सकती हूँ, किस लिए? पूछूँगा मैं और बताएगी तुम बता कौन थे वो लोग, जो मुन्ना की जान लेना चाहते थे? कौन से लोग? तुम किसकी बात कर रहे हैं? मेरे समझ में तो कुछ नहीं आ रहा है तेरी समझ में सब कुछ आ जाएगा और तू बताएगी में में कुछ नहीं जान्ती, तूम में नहीं जान्ती, छुट बोलती है क्या कर रहे हैं तू! बचाओ, बचाओ बचाओ, साफा बताओ पूछने के लिए पूछने के लिए कुछने आये था अरे यह सब धूंग है धूंग तु इस दैन की बातों को विश्वास करती है? इसके फटेवे कपने, इसके आखों में आसू, इसकी हालत साफ साफ कह रहे हैं कि तुम इसका पराग करने है अलकार, क्या तुम उचे इतना किरा हुआ समझती है? ठीक है जो समझना समझ ले तु यह मत समझना कि मैंनो तुझे माफ कर दिया अगर काल सुबा तक तुने मुझे उन गुंडों का नाम नहीं बताया मैं तेरी जान ले लूँगा शालू जी, मुझे तु बहुत डर लग रहा अंगल साब मुझे जान से मार डालेंगे मैं मैं भी दिखती हूँ कौन तुमें मारेगा तुम चलो मेरे कमरे में चलो डाटी अगर मंगल ने सुबह तक लिली से सब कुछ उखलुआ लिया तो दुपैर तक हम बाप बेटे जेल की सलाखों के पीछे कुत्ते की तरह सड़ रहे होंगे अगर लिली कल तक जिन्दा रही तो ना लिली को कतल कर दिये जाएगा और कतल के इलसाम में फांसी होगी मंगल खो क्लुट better क्लुट क्लुट झाल जहींOOOO यह पुष्ड पीशेस ले की जह पुष्रवशिस पुष le देक मंगल तुम्हासाफूटाठिया मैं तुम मेनी छड़ाँगी मंगल तुम वेश्यो तुम दरेटे हो तुखोदी हो ऐखले एकले एकले क्या हो शाल। मैंने अभी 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 कोली कैवास सुनी अमर तुम्हें दोस्त ने लेली को जान से माड डाला क्या बात कर रही हूं बैटा आओ मेरे साथ यह देखो यह वही औरत है जो चार गंटे पहले तुम्हारे दोस्ते अपनी इज़त की भीग माग रही थी बहुत बड़ा शुर्मा है ना तुम्हारा दोस्त एक मासू मौरत का खूण का डाला जालू लेली की मौत का मुझे बहुत अफसोस है लेकिन अगर खुद भगवान भी आकर मुझे यह कहे कि यह खूण मेरे दोस्त ने किया है तो भी मैं मानने के लिए तयार नहीं हूँ अब इनकी दुप्रेत कैसी है फिर करना कीजिये सब ठीक है मिस्टर रिंबीर जी आप ज़रा मेरे साथ बाहर आईए लाइए मैं उठाओ तो मालते हैं शालू ने एक मामुली बोरियंट होने वाले के लिए मेरी बेज़ेती करती है फर्टक गई है कमभगत अगर अगर वो ठीक रास्ते पे चलती तो मैं मैं अन्बीर के साथ उसकी शादी कर देता है मिस्टर रंदी जी भी खत्रे से बाहर नहीं है उनका खास ख्या बेनी होंगी वरना को क्या हुआ डॉक्तर तुम्हें मालम नहीं तुम्हारे डैडी को हाट अटेक हुआ है हाट अटेक पापा आ गई बेश्चर्व मलती उसे मेरे सामने मता नहीं देगा आप परेशान मत लिए मैं उसकी शकल नहीं देख रहा है चान तो हो जाए पापा पापा क्या होगी आपको मा पापा को क्या हो गया पापा मुझे माफ कर दीजिए पापा मैं उस आदमी से सारे निश्टे तोड़कर आई हूँ आप जो बोलेगे मैं वही करूगी मुझे आपकी जिन्दगी चाहिए पापा मुझे आपकी जिन्दगी चाहिए मुझे माफ अगर तुझे अपनी खुलतियों का एसास हो गया है तो ठीक बेटे मैं तुझे बाफ करता हूँ पहरी सिवा हमारा इस दुनिया में है ही कौन और बेटे हर माबाप यही चाहते हैं कि उनकी आउलाद सुखी रहे सुन बेटे रन्बीर बहुत अच्छा लड़का है उसने मेरी बहुत सेवा की है अगर तुझे शादी कर लेगी तो मझे विश्वास है तुझे सुखी रहेगी तुझे तुझे खुश देकर मैं कुछ साल और जी सकूंगा पापा आपके प्यार का साया मेरे सर पे बना रहे है बस मैं यही चाहती हूँ आप जो भी बोलेगे मुझे बंजूर है मुझे बंजूर है अलोग चीर्स डाड खुश खबरी हमारी स्कीम कामयाब हो गए शालू शादी के लिए तैयार हो गई है अब वो उस अनपड मंगल की पत्नी नहीं मेरी पत्नी बनेगी अब एक लाओत भी वेटी यह उस सेट की वो हाँ और फिर सेट तो कुछ दिनों का महमान है उसके बाद करोड़ों की जाइदाद के माले कोने वाले हो सुरफ तुम की बड़ाप माइस सान अब प्रॉड अब यू की बड़ाप थांक यू डाड च्यूर्स मंगल बेटा तुम पर यह अचानक कतल का इल्जाम और शालू का रंबीर से शादी करने का फैसला इन दोनों बातों से मुन्ना बहुत परेशान है उसने कलवा कर भेजा है कि उसके होते हुए नहीं तो पुलिस तुम्हारा कुछ बिगार सकती है और नहीं शालू कहीं और शादी कर सकती है मुला मेरा यार है वो मेरे लिए जान भी देदेगा जान तो हम भी अपने नुचावर कर सकते हैं एक बार आप हुकम करके तो देखें मुझे आप सब बहुत कर्भ है चाचा यह तो चांद और सूरज की तरह अटल बात है कि तुम जैसा नेक इनसान कतल जैसा गिनोना काम नहीं कर सकता लेकिन लेली का खुन हुआ तो है ना अब सोचने की बात यह है उसका खुन किया किस ने किया होगा उसके किसी बदमाश साथी ने और वो और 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 कौन सी शरीफ थी मेरा भाई डॉक्टर मलाउत्रा के यहां चौकिदारी करता है उसने बीसी उबार उसे निश्य के आलत में दुथ वहाँ देखा है डॉक्टर मलाउत्रा वो जो टांक शीर के चलते हैं अन्हेरी पांच्वें रास्तेवन का बंगला है वही ना वही और वो तो हमारे मुन्न जल बेटा मुझे शक है कि वहाँ बेटिया अब खेडिये से नहीं है मुझे पूरा यकीन है कि हमारी बहुत सी मुसीवतों के राज डाक्टर मुलहत्रा के पास बताओ मादीदी कहा हैं कौन हूं मादीदी कौन हूं तुम बताओ मादीदी कहा हैं मुझे बालू मुझे बालू मुझे बालू मुझे बालू बताता है कि नहीं बताता हूं बताता हूं मेरे भाया कुछ तो तुने मादाला अब मुझे क्यों तरबने के लिए दिन्दा चोड रखा है मुझे भी माह दालो माह दालो मुझे वो कुता मंगल मुन्ना को बचा के ले गया मंगल मुन्ना जिन्दा है वहरे मेरे सुर्मा भाई मंगल धन्य है तू और धन्य है तेरी माह जिसने तुछे जन्म दिया रगुपीर, जब जब यशोधा जन्म लेती है, तब तब कृष्छन इस धर्ती पर आता है। युगो पहले यशोधा ने कृष्छन को सिर्फ पाला था। लेकिन उसकी लोरियों में इतनी वीरता थी कि कृष्ण ने इस धर्ती को सभी पापी कंसों और दुर्योधनों से मुक्त कर दिया था लेकिन इस बार इस बार मंगल नामी कृष्ण ने ये शोदा की कौक से चन लिया है अब तू और तेरा बाप अपनी जिन्दगी के दिन किना शुरू कर दो क्योंकि वो तुम दोलों को खत्म कर देगा मेरी आत्मा की आखे तुम दोलों की खून में लिधरी हुए लाशे देख रहे जादी हमारे जख्मों पे नमक छड़िकती है तू मुझ पर जितना चाहे जुल्म कर ले लेकिन मंगल मुन्ना को मरने नहीं देगा तुझे जिने नहीं देगा खामोश माका अजी इसे हमारे जुल्मों की इंतिहा दिखा दो दूटलो इसके इजजत नहीं इसे मालम चल्गे आ, कापड़ कर दो इसे झाल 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 बेहनों के नंगे सर तो भाई ढापते हैं तु मंगल है? हाँ देदी मैं मंगल हूँ जे मालम्ता तु आएगा अपनी बेहन के इसद बचाने आएगा मंगल इन कमीनों ने अपने इनना पाखात उसे तेरी बेहन के शरीर को चुआ है उसे बेहिजद किया है मुझे इतना मारा इतना मारा इतना मारा बस दीदी बस तेरे चर्णों की सौगंद आज तेरे पर ढाये हर जुल्म का हिसाब चुकाऊंगा तू बस उन जालमों की शकले बताती जा करते में मैं दोरता जाऊंगा और है तकीद लुट मोझे इतना प्युकत सब पत्त झाल को जर ज WAT झाल को कि जाच्छ सेऐ Gला को पना झाल कोजा ीब जर झा già जर हुआ को जर को जर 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 जरआ झाल को जर जर जरा जर जो खोलना निए आए आए अरे फुर्टो बहार आओ देखो मिरा भाई आया है जाब चुकाने के लिए अरे इंब दरनो बहारा होना को यार कुटा है, है को यार कुटा सबसे पहले मुझे पुलिस टेशन ले चाल, यह सब क्या करा है, मेरे पती और मेरे ससुर का है, उन्होंने पापा का कतल किया, वो तुझे और मुन्ना को भी मारना चाहते थे, मुन्ना कैसा है मुन्ना ठीक है दीदी, चल, पहले मा की बास चलते है, मुन्ना को मैं वह ही लेकर आता हूँ ओंगल, मेरे चोटे भाई, मैं वहीनों से सोई नहीं तेरे कंदे पर सर रख के सोजाओं दीदी, बाहियों के कंदे बहनों की सारी उम्र का सहरा होते हैं, सोजा मा उमा दीदी, मा उमा, ये क्या हाल हुआ तेरा बेटी? तू तो विदेश कही थी? मा, वो विदेश ही था, मेरे पती ने मुझे अंदे कुए के विदेश में थक्का दे कर किरा दिया था मा मुझे भूत प्रेट डराते थे, काले नाग कटने को तोड़ते थे हर वक्त मुझे अपने भाईयों के मात की आठे सुनाए देती मैं हर लमा, हर पल, बिलग बिलग कर अपने भाईयों के जिंदेगे किस दुआय मागती थी मा, मैं ममता की प्यासी हूँ, मुझे अपनी सीधे से लगा ले ममता की छाओ पे सबसे बड़ा हग बेटियों का होता है मैं तेरी सारे दुख दर्द मिटा दूँगी, तुझे अपनी दिल में रखूँगी कर्म हवा का जोका तक तुझे लगने नहीं दूँगी मंगल, बेटी का पती जालिम या कमीना हो जाए तो उसके मा जाय भाईयों का फर्ज बनता है कि वो अपने बहन पर हुए जुल्मों का हिसाब ले तुने अपनी बहन पर हुए जुल्मों का हिसाब अभी तक चुकाया है या नहीं मां अभी तक अस्री जल्मों का सामना नहीं हुआ सामना नहीं हुआ या थु डर गया या मेरे दूदAST का असर तेरे खून में ख़तम हो गया मां, यह मंगली तो है जो दुश्मनों का सर फोड़कर मुझे तेरी मंटा की जाओ में लेकर आया है तो क्या हुआ वो उसका धरम था भाई का बहन पर कुर्बान हो जाना ही उसका फर्ज होता है माँ मैंने दीदी से वादा किया है कि उसे पहले मुन्ना से मिला दू उसके बाद तेरे चर्णों की सौगंद पानी तब प्योंगा जब उस पर किये हुए जुल्मों का इसाब तो फिक कदम भी तभी छुना जब वीर्ता के चाहर दिखा चुपा तुम तुम गलत कदम उठा रही हो तुमने अपने दिल के गहराई से चाहा है मंगल को और तुमें तुमें मंगल से प्यार है मिस्टर अमर रॉय ये मेरी बदकस्मती थी कि जिसे मैंने अपने दिल का द मेरे दोस्ता हो इनी खतरों कुछ दिन और इंतशार कर लो असले तुमहारे सामने आजाई में वह मांने वाला नहीं है बचाने वाला है उसते कई बार अपनी जान पख्या नहीं है फडिश्थता हो बानने मैरी आख के सामने एक मासुम औरत की चानली करने के बाद जब वो पाइर भाग रहा था तो उसमें इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मेरी आखों साखें मिला सकते हैं शालो तुम कायर कहे कर मेरे दोस्त की बहुत ज़ती कर रहे हो और मैं ये बिल्कुल बरदाश्ट नहीं कर सकता है नहीं बरदाश्ट कर सकते ना करो तुम्हें मैं यहां खुद आया हूँ तुम्हारी शाजी रोकने के लिए और मैं किसी को इजाज़त नहीं दूगा मेरे यार की मुहबबत को लूट कर ले जाने के मिस्टर अमर मैं बेहा के मंदब में जा रही हूं और मैं भी देखती हूँ कि कौन मुझे कैसे रोक सकता है ना अच्छा मुका है यह लो पिस्तोल और खत्म कर दो अमर को अपना काम भी हो जाएगा और इल्दाम लगेगा शालू और उसके बाप से जय परकश्पर जाजाओ वे चल्वे मरने के लिए तयार हो जाओ जल्याज़ यूझ जल्याज़ जल्याज़, हमुख लिए जल्याज़, हमुख लिए हमुख लिए, हमँख लिए तकारा, जोणम है ओम गणानान उन्टवा, गणबधिगुंगा वाम। कि मुन्ना कहा है मंगल तुन्हें में दूसरा कोई भी तेरी मुहबबत को छिन नहीं सकता मैं ये शादी नहीं होने दूंगा मुना तुम आगे बास गाउं चल बहुत जुरूरी काम है तुम्हारी जुर्ड़त कैसी हो यहां नहीं की कि मुन्हें पास तुम्हारा है कि अजय प्रकाश की आखों को सामने एक मामूली बोरिट होने वाला उसकी बैटी को उसकी बैटी के मरजी के कि खिलाव हुठा कके लेगिया ना तें से तुझ पर और साथ्यों अबर्ज विखर करॉद पॉलिस को फ़ूल कर किया करpole कि वहिए सदलाल वह तुम्हारे होने वाली बहु शालु को यह न parlar की भीटाय को हां हां और उसने अब तक पुलिस को यह बयान भी दे दिया होगा कि हम सब ने मिलके सेट बलवंद्राय का कदल किया है पुलिस मंगल को नहीं हम सब को गरफ़तार करने किसी वक्त यह पहुच सकती है और उसके बाद हम सब के गले में फासी का फंदा बलवंद्राय का खून हमने किया था उसकी तमाम जाइदाद को पाने के लिए अब तुम अपनी सारी दौरत हमारे हवाले कर दो वरना हम तुम्हें और तुम्हारी पत्मी को भी करते करते हुच सोके बास मैं तुम्हें जिन्दा नहीं सुरूँगा खूर पीजाओ वारे बा और सिठानी को भी अपने साथ ले चलो यह हमारी सेफ्टी की जामानत हो अगर हम किसी तरीके से समुदर के किनारे तक पहुंच जाए तो मोटर बोट के जरीए हम इस मुल्क से फराद हो सकते हैं लेकिन डैट हम समुदर तक पहुंचेंगे कैसे पुलिस तो हमारी हर जगे तलाश कर रही है नजदी की मेरे भाई का धूरों का तबेला है हम गोड़ों पर जंगल के रास्ते समंदर तक पहुंच सकते हैं जल्दी करो जल्दी करो तुम से जो काम लेना था हम ले चुके और वैसे भी तुम जैसे लंगरे डॉक्टर का हम विदेश में क्या करेंगे तुम्हारी मुक्ति का वक्त आ गया है यह ले मर जाए मुना तु अंदर चल तुम भी चलो मेरे साथ मैं तुम्हारी मां से पुछना चाहती हूं कि कैसे निललज बेटे को जनम दिया है आँ चल दिदी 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 यह क्या हो कि तुझे कि मुनना है यह मैं मुनना हूँ तु मुनना है यह भगवान तूße हन के आअउर को मेरे भाई को मिलाया भी मुझे थर्फा थर्फा के तू तो बड़ा खुब्सूरा जवान हो गया है रे ये बेहंतिश पर वारी जाए पीदी, तेरे शरील पर ये जखम के इसने किये ये जुरू मेरे पती ने और मेरे सा सुना वो दो प्रेत रुहे हैं जो हमारे खून की प्यासी और हमारी तॉलत की भूकी इस घर पर मंद्रा रही है उन्होंने मेरी आखों के सामने पापा पर हमला किया मैंने गिर गिराकर उनकी कदमों पर सर रखकर पापा की जिन्दगी की भीक मांगी पर उन्दर इंदों की दिल में रहन कहां मुझे बेवस की आखों के सामने उन्होंने पापा को तरपा तरपा खर माल डाला नगाम से निठाल होकर बेहोश हो गई फिर मुझे पता नहीं कब उन्होंने मुझे उटा कर एक अंतेगार में फेक दिया उस गार में उन्हें मेरे वदन और मेरी आतमा पर जुल्मों की पज़ार कर दी मेरी हर सांस को जेहर में बुझेवाई तीलो से सख्मी करते हर रोज मेरे कानों में तेरी और मंगल की मौत के नश्टर चुभोते आखिर में तो वो इतना गिर गए कि मेरी इज़त लूटने के लिए पागल भेडियों का गाल मुझ पे छोड़ दिया मैं अपनी इज़त की रक्षा करते करते दिठाल हो गई कि मंगल मेरा भाई वहां बाज़ गया और उन्हें मार मार कर उनके टुकड़े कर दिये और पता दिया कि भाई बहन के लिए क्या होता है मां तेरी इस दुख्यारी बेटी के यह वचन है कि दुनिया की हर बेहन और तो बेटी की दुआएं तुझे लगेंगी और तेरा घर लेकी और खुलूस से भरा रहेगा दीदी जिन पापियों ने तेरी जिन्दगी को नर्ग बनाया ये भी उन्हें के घर में भहू बनने जा रही है दला समझा आइसा भागन को मंगल ऐसे अशुपाते अपनी जुबान से मत निकाल ले अगवान ना करे कोई दूसरी लड़की मुझे ऐसे बतकिस्मत हो तु तो कितनी सुन्दर है कितनी भोली शकल है तेरी कितनी नेक आत्मा जाग रही है तेरी आखों से तु ना-द applies am decir मैंने सबकु सुन लिया मैंने सबकु समझ में आगया सबकुस दिख एगए और टी यह भी उनके साथ है मंगल का सीना चलनी करने के लिए कोली अब भर रखकी तेसने मेशालो मैने तुझे मंगल के मोहबब सो आधाद कर दिया चाह चाह कर अपने मन चाह से शादिक कर ले जा देखे रहिए मुन्ना ने जो कह दिया सो कह दिया अपनी दीदी की खादर मेरा फर्ज ये बनता था कि तुम्हारी शादी के मंड़े पर उन जालिमों को खतम कर दू लेकिन मैंने उने जिन्दा छोड़ दिया इसलिए कि मैं तुम्हें अस्री दिखा सकूँ अब जा कर कह दे कि भाई अपनी बहाइन का बदला लेने आ रहे हैं अब ना उनके कंधे पर सर रहेगा ना पैरो तले जमीन मा मुझ सब भूलो गई मैं इन सब बातों से अन्जान थी इनसे कह दे कि मुझे माफ कर दे रुख जाओ इनकी क्या मजाल है जो तुझे माफ न करे तांगे ना तोड़ दू इनकी मेरी बात कान खोल कर सुन लो शालू मेरी बहू है समझे प्रॉब रुध जाओ ड़रण कि अर्जान थी तोड़ जाओ डु़दीं बात कि हमे कर दोड़ देप कि रुब रूख जाओ इनकी रुआ जाओ रुदीं बात रुदाओ रुदा वभू प्रुदाओ मंगर मुझे तो मेरे गुनाओं की सजा मिल गई लेकिन सुंदर्रार और रगवीर वो दोनों घोड़ों पे सवार होकर जंगल के रास्ते से कि समुंदर की तरफ गए हैं उन्हें हुन्हें मत छोड़ना कि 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 झाल झाल प्रब जाल झाल प्रफेंग दोड़ी हो आई जाले लाग। क्या रखिया है, ते रांख म nee भॉंडे लॉरॉ कर सकता है झाल झाल कर झाल खुफर खुफर सकते हैं मैं यणिटीक के कजमों में करो है इदी मुझे हुकम दे मैं इन दोनों के सर काड़कर तेरे कज़बों में फेखतू हूँ तुने बज़ा लेकर दिखा दिया है मेरे बीरे ले अप पानी पी मुझे अपना पेज जुम करने वालों शायद तुम्हें नहीं जानते कि बहनों के भी भाई होते हैं जो उन पर जुम करने वालों की क्रूर आत्मा और घिनोरे शरीर से एक एक हिसाब नोच लेते हैं अपनी गंदी जबान पर बेटी जैसा पवित्र शब मतला अरे बेटी तो परमात्मा के सबसे बड़ी रहमत है अजिस घर में बेटी के कदम पड़ जाए उस घर में ईश्वर की क्रिपा करनेगी आ जाती है पर तुझ जैसे लोग जो बेटी का निरादर करते हैं पर बाद हो जाते हैं प्रगवान के प्रकोप का निशाना बन जाते है ओमा तेरी मांका यह सन्दूर तेरी माथ्य की बिंदिा तेरे Sut य शौकह pa john मेरे नाम क्या है ओमा मैं मैं तेरा पती हूँ मांका संदूर कर पर है कि एए ऐ तेने मिटा दिया कि माती की बिंदिया ले, उद्रे हैं डाली मंगल सूत्र ले, तोर दिया ये सारे सहाग के चिन तो मैंने सजाई ही थे उजाणने के लिए फिर भी मैं तेरा पति हो पवित अगनी के गर्द मैंने सात्फेरे लगाए हैं तेरे साथ पती, तू पती ऐसा पती जिस ने मरी हांकों के सामने मेरे बाबूल की जान ले दिया जो हर रोज मेरे भाईों को मारने के लिए शर्यंत रश्टरा जिसने खुद मुझे उन दरिंतों के सामने डाल दिया ताकि वो मेरी इज़त नोच नोच करकाते वे अरे तुने तो एक भी ऐसा कर्म नहीं किया जो पती जैसे माहन शब्त वाला हो इसलिए तुझ जैसे पापी को खत्म कर देना है इस पत्नी का फर्ज बनता है तकि धर्ती मया के सीने से हमेजा के लिए यह पापर जाहे है इश्वर मै तुझे टात ना करती हूँ कि मेरे जैसा सुहाद तुनिया के किसी बेटी को मत देना तुनिया फिर्टी तुनिया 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 पार, दो forward! रख़ोक्त! रख़ोबड़! रख़ोब़़़!! रख़ोब़़़!! रख़ोब़़!! रख़ोब़़!! वाँ, इसन्ट, पदातको! यदिम्नी शे署 के दाटब़़! यह मेरे पापो की सजा है, यह मेरे दोनों बच्चों की लाशे है यह, मैंने ही सेड़ बल्वाल प्राय का खुर किया था मैंने इस मास्थूम देवी हुबा को अगवा करके रॉब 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 इस सज़ता है मुच अगटी को, मुच अगटी को यहसी सजा दे लेचा है इस्पेक्टर के आने व Онी इनसलों क्लिए इसमीशार पर करए जेए मुच आतलो इस्पेक्टर वो की आतलो मुचा दी ले चाने है माँ अब तो पैड़ चुकर मम्ता की महानता की पूजा कर सकता हूँ हाँ बेटों की पवित्री विर्ता ही मम्ता की महानता का मान होती ही मुझे तुम पर गर्व हो अरे देख चुनरिया उड़ना जाए मुख पे तेरे सहाए मुखडा तेरा चुम चुम के फुर्वा मोज मनाए ओ नैनो वाली कस के चलाबान रे ओ नैनों वाली कस के चलाबान रे जीरा मेरा तेरसे पड़े चेन रे ओ पंते वाले ओ पंते वाले सैया मिलाने नरे हाई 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 मैं ओतार्य कार अवाल claud हाई भörung हाई हाई कि च्टे को जोगे दो पर दो कि कि अज़ते हैं आप जोगे दो कि अज़ते हैं प्यार की पतियां, यू ना कुछ को छेगी साया, ताक के सारे सत्किया, ओ नखरे वाली, ओ नखरे वाली, अपना बताना मुझे